अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Ferium D3 tablet के बारे में। अब इस Ferium D3 tablet के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करें तो वन सेवेंटी थ्री रुपीज़ में ये आपको दस टैबलेट मिलती हैं। तो इधर जो प्राइस है वो समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है Emcure Pharma वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस Ferium D3 tablet को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से आप खरीद सकते हो या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन ख़रीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इस Ferium D3 tablet में क्या क्या है। तो देखिए इसमें है Iron जो कि हंड्रेड एम जी में रहेगा, Folic acid है जो कि वन पॉइंट फाइव एम जी में रहेगा और Folic acid को विटामिन बी नाइन से भी जानते हैं। इसके अलावा साइनोकोबालामिन है जिसको आप विटामिन बी ट्वेल्व भी बोलते हो, ये रहेगा seven point five M C G में। इसके अलावा पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है जिसको आप विटामिन बी सिक्स भी बोल सकते हो, ये रहेगा वन पॉइंट फाइव एम जी में। इसके अलावा Cholecalciferol है जिसको आप विटामिन d3 भी बोलते हो, ये रहेगा वन थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट में। तो ये इसके कंपोजिशन या इंग्रेडिएंट थे जिससे ये जो है टैबलेट या मेडिसिन बनाई गई है। अब बात करते हैं फ़ायदे के बारे में, तो देखिए ये बनाई गई है खून को बढ़ाने के लिए। अगर आपको anaemia है, खून की कमी है, hb जो कि हीमोग्लोबिन होता है वो आपका कम आता है, उस कंडीशन में आप इस मेडिसिन या टैबलेट को ले सकते हो। इसके अलावा ये जो है rbc को इंक्रीज़ करती है। अब देखिए ये खून को तो बढ़ाती है, मतलब आपका जो hb है, हीमोग्लोबिन जो है उसको बढ़ाती है अगर कम आता है तो। लेकिन इसके अलावा इसके और भी फ़ायदे हैं, जैसे कि आपकी हड्डियों को ये मजबूत करती है, आपके हड्डियों को मजबूत करती है, दांतों को मजबूत करती है और नसों में भी ताकत देती है। अगर आपकी नसें कमज़ोर हो गई हैं तो उस कंडीशन में नसों को ताकत देने का काम भी ये टैबलेट करती है। अब इसके अलावा अगर आपको वीकनेस जैसा लगता है, एनर्जी की कमी लगती है या आप कोई भी काम करते हैं तो जल्दी थक जाते हैं, तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो देखिए अगर आपको anaemia है या फिर हीमोग्लोबिन कम हो जाता है ना, तो बॉडी में उतना ऑक्सीजन नहीं मिलता है जो बॉडी के अंदर जो पार्ट्स होते हैं, तो उस कंडीशन में आपको थका थका जैसा महसूस होगा, एनर्जी की कमी लगेगी, तो ये सारी प्रॉब्लम होती हैं। अब देखिए ये कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में काफ़ी अच्छी मेडिसिन है, कैल्शियम और फास्फोरस को। ये कैल्शियम और फास्फोरस का जो एब्जॉर्प्शन है उसको बढ़ा देती है, जिससे कि जो हमको कैल्शियम के फ़ायदे मिलना चाहिए वो मिलते हैं, जैसे कि हड्डियों को मजबूत करता है कैल्शियम, दांतों के लिए अच्छा होता है। अब इसके अलावा न्यू सेल और जो टिश्यू होते हैं ना, उनके ग्रोथ में भी मदद करती है ये टैबलेट। इसके अलावा प्रेगनेंसी में लेडीज़ ले सकती हैं, प्रेगनेंसी में माँ और जो बच्चा होता है दोनों के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। जो बच्चा होता है ना उसके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में काफ़ी मदद करती है ये Ferium D3 tablet. तो कई गायनिकोलॉजिस्ट जो हैं इस Ferium D3 tablet को देती हैं, क्योंकि देखिए इससे कैल्शियम भी मिल रहा है, Iron भी मिल रहा है, तो ये प्रेगनेंसी में तो काफ़ी अच्छी मेडिसिन या टैबलेट मैं बोल सकता हूँ। अब देखिए इधर मेन मेन फ़ायदों के बारे में मैंने बता दिया है। अब बात करते हैं डोज के बारे में कैसे लेना होता है। तो देखिए एक टैबलेट आपको एक दिन में एक बार ही लेना है और इसको कुछ भी खाने के बाद लीजिए, चाहे नाश्ता करो या खाना खाओ उसके बाद आप इसको ले सकते हो। और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए साइड इफ़ेक्ट में नोजे टाइप लग सकता है, शरीर में खुजली हो सकती है, पेट खराब हो सकता है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि हर किसी को नहीं होते हैं। अब मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और प्रेगनेंसी में लेडीज़ बिल्कुल ले सकती हैं, लेकिन एक बार डॉक्टर या जो गायनेकोलॉजिस्ट है उससे सलाह कर लें तो और अच्छा रहेगा। अब इधर जो है कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है तो उसके साथ ले सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन इस टाइप से कोई भी Iron की या विटामिन d3 की अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं तो उसके साथ नहीं लेना है, नहीं तो ओवरडोज हो जाएगा और ओवरडोज जो है हमको किसी भी मेडिसिन का नहीं करना चाहिए। अब इसको कब तक लेना है तो ये तो डिपेंड करेगा आपकी प्रॉब्लम पर, आपकी बीमारी पर। आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए, और इसको लंबे समय तक भी चलाया जा सकता है अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है या फिर प्रेगनेंसी में ज़्यादा लंबे समय तक लेना पड़ता है, प्रेगनेंसी में नौ महीने छः महीने, तो देखिए लंबे समय तक लेना है तो डॉक्टर से एक बार सलाह कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। अब भाई फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा, ये रिजल्ट मिलेगा, तो देखिए कम से कम आप एक महीने ज़रूर लीजिए। एक महीने के बाद आप जब अपना टेस्ट करवाओगे hb का, हीमोग्लोबिन का, तो उसमें आपको पता लग जाएगा कि आपको कितना फ़र्क नज़र आया है और ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी देना चाहूँगा अगर आप ये Ferium D3 tablet लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, इसके अलावा जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा ऑयली सब नहीं खाना, ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। हेल्दी डाइट लीजिए, जैसे कि फ्रूट्स, सलाद, जूस ये ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा होता है हेल्थ के लिए। लाइफ स्टाइल जो है थोड़ी सी सही रखिए, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लीजिए और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर सकते हैं तो वो करिए, तो इससे जो है अच्छा फ़ायदा मिलता है और हमारे हेल्थ के लिए भी सही ये रहता है। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.